चलिए यहाँ पर एक दिक्कत है, तो वो दिक्कत क्या है, अगर चलिए मोबाइल एंड मोर की कैटेगरी पर चलिए अब हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर मुझे मोबाइल मिल गया। चलिए इसको अनटिक करेंगे और यहाँ पर मेन शूज़, तो मेन शूज़ में अभी जीरो प्रोडक्ट है, तो चलिए उस पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा, तो जैसे ही मैंने उस पर क्लिक किया तो यहाँ पर मुझे कुछ इस तरीके से मिल रहा है, कुछ भी नहीं मुझे यहाँ पर नहीं मिल रहा। तो यहाँ पर हम दो चीज़ें कर सकते हैं, अगर यहाँ पर प्रोडक्ट नहीं मिलता तब यहाँ पर हम एक मैसेज शो करा सकते हैं या फिर हम कोई इमेज या कोई गिफ्ट को यहाँ पर शो कराएंगे। तो आज की वीडियो में हम यहाँ पर गिफ्ट को शो कराएंगे। तो चलिए इसके लिए हमें कंडीशन लगानी पड़ेगी। तो सबसे पहले ये जो प्रोडक्ट है, ये सारे प्रोडक्ट कहाँ से आ रहा है, तो ये सारे प्रोडक्ट ये जो एजेक्स के अंदर प्रोडक्ट डॉट एच टी एम एल है वहाँ से ये प्रोडक्ट शो कर रहा है। तो सिंपली हमें यहाँ पर क्या करना है, एक इफ़ कंडीशन लगानी है। तो सिंपली यहाँ पर करेंगे percent I percent I if product pipe symbol और लेंथ, उसकी लेंथ वन से कम है या कोई, यानी कि ये जो प्रोडक्ट है अगर ज़ीरो है इसमें तो ये वाला पार्ट एग्जीक्यूट होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे एल्स, अगर इसमें एक से ज़्यादा, एक या उससे ज़्यादा प्रोडक्ट है तो वहाँ पर ये जो, ये जो एल्स वाला पार्ट है वो एग्जीक्यूट होगा। चलिए एंड if, चलिए यहाँ पर ऐसा करेंगे, अभी के लिए एक मैसेज शो करा देते हैं एच वन में, प्रोडक्ट नॉट फाउंड। चलिए ये अगर मिलता है तो अब यहाँ पर हम गिफ्ट का यूज़ करेंगे। तो अभी मोबाइल एंड मोड पर क्लिक किया तो यहाँ पर मोबाइल मिल रहा है। चलिए यहाँ पर स्टोर्स पे क्लिक करके देखते हैं तो यहाँ पर एक ओके, यहाँ पर कुछ दिक्कत आ रही है, if product length okay less than, यहाँ पर हमें लेस देन का यूज़ करना था, ग्रेटर देन का नहीं। चलिए जैसे ही ये स्टोर्स पर मैंने क्लिक किया तो प्रोडक्ट अभी हमारे पास नहीं है, तो यहाँ पर एच वन में जो हमने मैसेज लिखा था वो यहाँ पर शो कर रहा है। चलिए अगर हम मोबाइल एंड टैबलेट पर क्लिक करेंगे तो मोबाइल मिल रहा है, पर ये जो मैसेज था वो शो नहीं हो रहा। तो चलिए अब यहाँ पर क्या करेंगे, ये जो एच वन है उसको निकालेंगे और यहाँ पर एक इमेज का यूज़ करेंगे। तो मैंने पहले से ही एक इमेज मैंने क्रिएट की हुई है तो मैं उसी का यूज़ करूँगा। आप चाहे तो गूगल से भी कोई गिफ्ट डाउनलोड कर सकते हो या कोई इमेज का भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए मेरे पास ये इमेज है, उसको मैं करूँगा कॉपी और इसको हमें हमें इसको रखना पड़ेगा स्टेटिक फोल्डर के अंदर। तो स्टेटिक फोल्डर के अंदर एक और फोल्डर है एसेट्स, उसके अंदर है इमेज, इमेज के अंदर इसको हम पेस्ट करेंगे। तो ये जो इमेज है वो यहाँ पर आ गई। तो सबसे पहले यहाँ पर हम स्टेटिक फोल्डर का यूज़ कर रहे हैं तो उसको पहले लोड कराना होगा। तो परसेंट है परसेंट है लोड स्टेटिक।
चलिए अब यहाँ पर वो इमेज का यूज़ करेंगे, तो इसके लिए इमेज टैग एसआरसी, तो उसका जो लोकेशन है वो कहाँ पर है, तो वो स्टेटिक फोल्डर के अंदर है और स्टेटिक फोल्डर के अंदर है असेट्स फोल्डर, असेट्स के अंदर है आईएमजी और आईएमजी के अंदर है हमारी इमेज, यानी कि product hyphen not hyphen found dot gif, product hyphen not hyphen found dot gif. तो ये हमारी इमेज है। चलिए इसको देखते हैं ये इमेज हमें मिलती है या नहीं। तो ये स्टोर्स पर क्लिक किया तो यहाँ पर मुझे वो इमेज शो कर रही है। चलिए उसकी जो हाइट है उसको भी सेट कर लेते हैं, हाइट 400 पिक्सल। तो ये कुछ हमें कुछ अच्छे से मिल रही है। आप चाहे तो इसकी हाइट वेट अपने हिसाब से सेट कर लेना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching.